Good morning my dear students, मैं Rajkumar singh आप सभी लोगों का अपने चैनल में बहुत बहुत स्वागत करता हूं और आप लोगों से निवेदन करता हूं, यदि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली मेरी हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहुंच सके। आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे क्लास दस के पोएट्री का लेसन टू, जिसका नाम है the psalm of life. The psalm of life जिसका मतलब है जीवन का भजन, जिसको लिखे हैं एच डब्ल्यू लॉन्गफेलो। इस कविता में कवि ने यह बताने की कोशिश किया है कि जीवन एक वास्तविकता है, यह कोई सपना नहीं है और जीवन का लक्ष्य मृत्यु नहीं है। आत्मा अमर है। हमारा जीवन खुशियां मनाना या आंसू बहाना इतना ही नहीं है, हमें एक वीर की तरह जीवित रहना चाहिए, वीर की भांति हमें लड़ना चाहिए, गूंगे पशुओं की भांति हमें शांत या मौन नहीं रहना चाहिए। फल ईश्वर के हाथ में है, इसलिए हमें फल की चिंता नहीं करनी चाहिए। सब कुछ मिलाकर हमें अपने काम में हमेशा जुटे रहना चाहिए और फल की प्रतीक्षा करनी चाहिए।
तो चलिए।
चलिए यहां से समझते हैं। कवि कहता है कि लाइफ is real. Real मतलब वास्तविक, जीवन वास्तविक है। Life is earnest, earnest का मतलब होता है सच्चा या ईमानदार। कहने का मतलब यह है कि जीवन ईमानदारी से कुछ प्राप्त करने के लिए है। And the grave is not its goal. Grave का मतलब होता है कब्र, गोल का मतलब होता है लक्ष्य। तो इसका अर्थ ऐसे हो जाएगा कि जीवन का उद्देश्य मात्र कब्र में जाना नहीं है। डस्ट दाऊ आर्ट, डस्ट मतलब धूल, दाऊ मतलब तेरा, आर्ट मतलब कला। मतलब यह हो जाएगा कि धूल से तुम्हारा शरीर बना है, यानी कि मनुष्य का शरीर मिट्टी से बना है। टू डस्ट रिटर्नेस्ट, और मिट्टी में ही मिल जाएगा। Is not spoken of the soul, यह बात आत्मा के बारे में, सोल मतलब आत्मा के बारे में, स्पोकन मतलब कहा गया, यह बात आत्मा के बारे में नहीं कहा गया, क्योंकि आत्मा जो है वह अजर अमर होती है। Not enjoyment and not sorrow is our destined end our way. Enjoyment मतलब आनंद, सारो मतलब दुख, डेस्टिन्ड का मतलब होता है उद्देश्य या लक्ष्य। तो कह रहा है कि हमारे जीवन का अंत यहीं पे समाप्त नहीं होता है कि हम अपने जीवन में आनंद लें या फिर दुख भोगें।
यानी कि आनंद और दुख भोगना ही हमारे जीवन का अंतिम उद्देश्य या फिर वे मतलब मार्ग नहीं है। बट टू एक्ट, लेकिन हमें कार्य करना है, दैट की इस टुमारो, आने वाला हमारा प्रत्येक कल, फाइंड्स अस, हमें मिले, फार्दर देन टुडे, आज की अपेक्षा बेहतर। यानी कि हमारा प्रतिदिन हम ऐसे उन्नति करें कि आने वाला जो हमारा कल है आज से बेहतर बने, आज से अच्छा बने। In the world's broad field of battle, कह रहा है कवि कि यह संसार एक विस्तृत युद्ध क्षेत्र के समान है। फील्ड ऑफ बैटल मतलब युद्ध क्षेत्र। इन the वियोग ऑफ लाइफ, वियोग का मतलब होता है अस्थायी पड़ाव, और हमारा जो जीवन है यह एक अस्थायी पड़ाव है। कहने का मतलब यह है कि यहाँ हमारा संपूर्ण जो जीवन है वह संघर्षों से भरा हुआ है। बी not like डम, और हमें गूंगों की तरह नहीं जीना है। ड्राइवन कैटल मतलब जिन पशुओं को हम लोग भगाते हैं या हाँकते रहते हैं, तो कवि कहता है कि हमें उन पशुओं के समान अपना जीवन नहीं बिताना है। Be a hero in the strife, संघर्ष में हमें एक हीरो, एक नायक की तरह जीवन जीना है, अपितु एक वीर सिपाही की भांति साहस से इसका सामना करना चाहिए। Let's then be up and doing with a heart for any fate. कवि कहता है कि हमें एनी फेट, बिना किसी इच्छा का क्रियाशील होकर साहसपूर्वक अपने कार्य में लग जाना चाहिए। विथ हार्ट मतलब पूरे मन से। स्टील अचीविंग, स्टील मतलब अब भी, मतलब हमें प्राप्त भी करना चाहिए। स्टील परस्यूइंग, और हमें अनुसरण भी करना चाहिए। कहने का मतलब यह कि हमें अपने उद्देश्य की पूर्ति के लिए लगातार लगे रहना चाहिए। Learn to labour and to wait, हमें सीखना चाहिए कि हम कैसे परिश्रम करें और कैसे इंतजार करें, यानी कि हमें परिश्रम करते रहना चाहिए और हमें अपने फल का इंतजार करते रहना चाहिए।